प्रेंड्स वी आर लाइब नाओ गुड मॉर्निंग तो अल आफ यू दिस गांदी सर एंड वैलकम टू फोकस अस्टड़ी विथ अभी वासार उम्मीद करते हैं कि आप सभी लोग इसके पहले जो भी विडियो जा रहा था उसके माध्यम से आप सत परतिसत अध्यन करते होंगे खोठा का और आगे भी मेनत और लगन करेंगे तन्वन धन से मेनत करेंगे और पढ़ाने का एक ही मकसद एक ही टारगेट है कि सत परतिसत स्कॉरिंग हो 100% सवाल कहीं से भी पूछे ज़िए खोठा से और आपका टॉपिक से तो टॉपिक से बाहर किसी भी परकार से आपकी सवालों का जंजट खतम हो जानी चाहिए पैया है तो वहाँ जब लोग गईद्व पर्च संगरा का पहला टॉपिक सुरू करने जा रहे है जारे संसमर्ण और इसमें से बर्वा अड़े के अख्यवोर कों लोग पहला पढहेंगे आपका बर्वा-ड़ा का मतलब आद की छिवनी लिखना ही संसीमरन के हलाएगा बात के लिए क्या बात के कि लिए हुआ कि किसी की जीवनी जो हम लिख रहे रहे हैं वह अदास के überप дов लिखें तो उसे हम बोल दाएंगे तो यहां पर वर्वाडग अख़ई बहुर भी एक समस्मरण है इस मिलीती है यह आपका शांती भारत के द्वारा स्री निवास पानुरी जी के बारे में लिखा गया है ठीक है किलिर वाद चलिए अब आते हैं कि वर्वाडग नाम पर लिखा है बर्वाडग यह ब्रवड़ा है अख़ई का मतलब हुआ जो कभी नश्ट नहीं हो अच्छा हो अख़ई का मतलब हुआ जो कभी नश्ट नहीं हो अच्छा हो बोर का मतलब हुआ बरगद का ब्रीच और दूसरा एक और मिनिंग होता है दुलहा बरगद का चर्चा किया गया है जो कभी नश्ट नहीं होगा और लिखने वाले को रहे हैं सांती भारत जी तो बुर्वा अठक अख़्े बोर में आप अंदर में यहीं पढ़ेंगे कि सांती भारत में जो सिरिवास पालूरी जी है और खोटा के एंड विद्वान सिवनाथ परमानिक जी संस्मरं के रूप में आधार देने के रूप में चर्चा के बारे में जो चर्चा हुई थी जो एक दुसरे में और के अंदर हम लोगibenी तो बरवार्डग अख़ई बोर का मिनिंग समझ नहीं है बरवार्डग अख़ई बोर पढ़ने के पहले हम लोग अध्यान कर ले थोड़ा सांती भारत जी के बारे में जिन्हों ने इतनी बड़ी संसमरन हम लोग की बीच में खोठा विद्वान खोठा के धुरी के रूप मे स्री निवस पानोरी जी के बारे में दिये क्या है बाई छे अप्रेल उन्नीस वपेरशट में बोकारो इस पात नगरे चौफांद गाह में जनमल सांती भारत मा एक नाम रतनी और बाप एक नाम कुझो बात तो इतका जनम हुआ उनिस वपेरशट इसमी में गाह में चौफ दकार संति भारत जी के बारे में में बता रहे हैं कि विद्विधारती जीवन से ही खोठार हिंदी में इंखा रुची था लिखने का तो हर हिंदी कैंदी लेख कंख पत्र पत्रीका में चपल सांती भारत जी के भारत जी एकर हिंदी यार खोठा कविता कहानी नाटा क लेक संस्मरन और मानवादी विचारिक किताब लिखल रहा थी सांती भारत जी के बारे में बता रहें कि अभी भी जो है शो कहानी नाटा संस्मरन के बारे में लिख रहें जन जातिये वन छेतरिये भासा विभाग राची के कई गो किताविक सलाकार लाग थी किये सांती भारत जी के बारें बताया रहा थी कि जन जातिये छेतरिये भासा विभाग कई गो किताविक सलाकार लाग थी सांती भारत तो और कविता और बरता आकासवानी राची परसारित समाजी का संस्कृतिक कर्में तोहर बड़ी मधूर सहयों किन खर सांति भारतिक क्योंकि इतने बड़े खोठा के धुरी जो स्री निवास पानुरी जी है इनको जिदे लाने का हम लोग के बीच में समस्मरन की रूप में रखने का काम किये हैं तो कौन की हैं सांति भारति तो अनिश्चित रूप से समाजीक और संस्कृतिक रूप में इनकर बहुत मधूर सहयोग होगा तो वही बात बने बड़ी मधूर सहयोग हल्ख है इनकर है ना एक तो है मुकारों खोठा कमिटी सचीव रूपे मातरी भासक सेवा कर लहों क्या नहीं मतलब अभी भी सांति भार संति भारत जी जो है सो मुकारों खोठा कमिटी सचीव के रूप में कायज भार सम्हाल रहे हैं कौन संति भारत जी है ना यहां तक कि लिए रहे चलो हम लोग देखते तो हर संपादने बिलंदरी नामेक गीत संग्रा तितकी पत्री का छपन हो माटिक घर चांद तो हर आप संति भारत जी के संपादन के रूप में किये थे बिलंदरी और यह गीत है ठीक है और देखिए यहां लिखा है तीतुकी तो यह तीतुकी नहीं पड़ेगा तीतकी पड़ेगा कुछ-कुछ मिस्प्रिंट हुआ है कुछ-कुछ खोठा लिखने में क्योंकि बहुत पुरान चान तोहर यह भी कविता संति भारत जी का चपा हुआ है और नीचे हम लोग अभी देखेंगे स्री निवाश पानुरी जी के संस्वरन पर तो उपर जो भी हम लोग पड़े संति भारत जी के बारे में तो यहां से एंसी क्यूज नि बनेगा तो बेलंदरी पर बनेगा कि इनका चिर्च का नाम क्या है देखा जाय तो कहां से वो मतलब का सला आकार थे तो कहां से हुआ फॉर था आगे यह पुच सकता हैं आपको कि कौन सा खोठा के तहतैं गुरूप से मात्री भासा का स्यवा कर रहे थे तो कोड़ा कमीटि के सचे गुरूप का से शिवा कर रहे थे MCQ वनेंगा तो इसे में वनेगा इसमें हम आपनों की सयूग के लिए कि आपनों को सत परतिसंद स्कॉरिंग के लिए हम mcq का भी हम वीडियो लेके आएंगे mcq का भी का काम करेंगे तो इसमें ज्यादा घवराने की जौरत नहीं लेकिन जिदि आप 100% मेरे साथ अध्यान करते चले तो उमीद है कि mcq का जौरत नहीं करेंगे फिर भी हम mcq ले आएंगे लेकिन यहां लोग सत परतिसंद स्कॉरिंग का ध्यान रखते हुए आज ही 100% करते हैं बाखी बाद mcq आएगा तो रिविजन के रूप में लोग उसे अध्यान करेंगे ठीक होठा में कुछ दिन आगू से लिखेक शुरू कर लहालो मैं मतलब यह संती भारती अपनी बारिम बता रहे हैं कि बहुत आगू दिन से हम लिखने के लिए शुरू किये थे भाई किन्तु आने वला दिन में साफ सुत्रा कोई आसा नहीं था तब ही मन में जदी उठता था तो मन का संतोस करने के लिए है न हम लिखते गए कखनो अकास कास्मानी राची से परसारित होता था खोटा का की अभी भी खोटा कामान शमान है इतना मन खुस होने इतना खोठा की परती जिग्यासा होने के बावजुद भी खोठा से कोई विशेश कभी का परिचे नहीं हुआ था ये संती भारत दी अपने विचार रख रहे हैं सही वशर टावर ठकान करल खोठा भासक विद्वान एके जहां बोकारो आये हैं उन खर से पता चलन जे राची विद्याले खोठाक पढ़ायो चेर राले तो हर बात सुन के मने बड़ी खुसी देल खोठाक परती मने जे ये गो मेली च्छाइल रूप हले सेटा धौवाए ग्यला कहने के मतलब यहां है कि शांती भारत जी बता रहें कि जब यह बात हम सुनें कि खोठा के बिद्वान एके जहां जी कहां आए हैं बुकारों आए हैं पता चला और इसके बाद एक और पता चला कि राची विश्विद्याले में खोठा का पढ़ाई चल रहा है इस बात को सुनकर मन बड़ा खुसी गदगद हो गिया गदगदा उठे खोठाक परती जी मन में मतलब कहा जाए मन गिर गया था मल जा गया था साफ नहीं था कि पता नहीं क्या होगा कि नहीं होगा लेकिन अब जो है सो मन धवा गया और यतना धवाने बाद यह बात सुनने के बाद पता चला कि खोठा के परती जदी अभी भी लोग इतना आगे हैं तो इससे बड़ा हमारे जैसा खोठा लेखा के लिए गर्ब का बा कम नग नक है अभी हिर लग गऄ की बात है कि मातरी भासा जोवारी खोठा इसकी कोई भी सम्मान में कम नहीं जहां संप्रक्ज के आएक के खोठा मैं सहित लिखे के ऐगो लुतन हुई भी जागल मतलब जब जब खोठा के बिदवान एक जहां से बोकारों में संपर्ग हों तो यहां बात बता रहे हैं कि एक पत्रिका जो बहुत पुराना पत्रिका था तित्की इसके माध्यम से यहां नया हम लोगों ने लिखने वाले खोठा लेखक के बारे में अर यह सेवा के बारे में जाने तो और खुस हुआ और आगे देखें क्या बतारें तक्रिमाइदे यह गोहला सिरी निवस पानुरी जी यह 20-30 बच्र आगूले मात्री भासा खोठक विकास खतिर समरपर भा नहीं यह पता चला तो इसी के बीच में श्री निवास पानुरी जी की आ गई पत्रिका में कि इसके बारे पता चला यहां ध्यां रखेंगे बीस तीस वरच पहले मातरी भासा खोठा के लिए अपना जिंदगी को कहा जाए तो समर्पन कर दिये थे सहित लिखने में कौन स्री निवास पानुरी जी संकृत्याने संग में खोठा विकास के लिए कई गोच चिठी पत्री एक दूसरे के बीच में खोठा में लिखे थे यह बात उसी समय की बात है है ना चलियाकी देखतें कई वो चिठी तो तित्की पत्री का चपना कर लाती तो तित्की पत्री क्ति का चपा था उसमें रहूल संकृत्यान और स्रीनिवास पानुरी जी के बीच में जो जब सिद्रूकों पुद्धुर वर्टा लाब हुए था जो संदेस गया था वो ठपा हुए था कामना कर थी बहुत अच्छा कामना इसमें से बताया कि कॉलब नधारी मिलूशा चेहली और निष्चत रूप 설 करेगा यह कामना उस पद्रीकों में मैं तो मैंने विचार हिलोर माने लागा है जिसे कदिया नावेक एगो पईद संग्रा छपेक विचार उठला और उन्ने सब पचासी के दिसंबर मासे के एक दिन परमानिक जी आर बंसी जिग संगे पाडू लिपी ने के हम हों बोर्वा आडा पहुंच लो यहां पर मन था कि कब हम जाकर के सिरी निवास पालूरी जी से मिले मन में ह कि इन तो एक दिन बेस मौका मिल गया कम मिला तो स्री निवास पानूरी जी का लिखे है जो रूपसल पूटूस यह नया जो है सो पईद संग्रा करके इसको मतलब छपाने के परती विचार उठा कि इसको छपा के हम लोग बाहर निकालेंगे और यह जो समय था हूं कब था उनिसमेंड चींगे है उनिसमम का समय था उनिसम, पचा सी दिसंबर तुनक्रा कि कि पर्मानिक जी और बंशिलाल जीशनगे पांटो लेके हम बरवडा पहुंचव लो उनिसम पचासी इसमें धियान रखीएगा सिवनक पर्मानिक जी शांति भारत जी और आपका बंशिला बनसीलाल बनसीजी जी और कौन ये स्री नीवाश पानूरी जी से ही बोरुवा अड़ा में साइन करना चाते हैं और फो रोचलिक फुच्रीन भैंल ना कान ये नतौन मैं या पर परिषी देली तो वैस्च जो साइए के कहला तो हैनी वैसा हम बाबु जी के डायक दियो ही हो कहनिक मतलब हुआ कि जब हम लोग गए बोरवारडा तो उनका बेटा पहले मिलता है पानूरी जी का और पानूरी जी का जब बेटा मिलते हैं तो उनसे मिलने के बारे जब बोले तो उनका बेटा बोलते हैं कि ठीक है आप लोग यहां बैठिये हम बाबु जी को बुला देते हैं तो हनी वैसा हम बाबु जी के के डायक दीयो है है ठीक है अब दीकि आगे क्या सांती भारत जी लिखते हैं यहां रूसल पूटूस का चर्चा ऐ निस 157 दिसंबर और ध्यान रखी प्रमानिक जी है किसे मिलने जा रहे हैं स्रीनिवास पानुरी जी से मिलने जा ठीक है सिवनात प्रमानिक जी करूसर फुट्टूस लेकर वो पांडूनी पीजू था हमनी वैसली मने कती रकम विचार उठे लागल और छाती धड़के लागल ये वो महान कभी दर्शन करें हो मतलब हम लोग तो बैठे हैं लेकिन मन में विचार उठना दिल भी धड़क रहा है और धड़कन भी तेज हो गिया किसके लिए एक महान खोठा साहितकार स्रीनिवास पानुरी जी से मिलने के बाते करने के हैं ना और तनियों देरी साइट पेसेट बैठक येगो भूजूर मतलब तनी देर के बाद साइट पेसेट से बाहर निकला मुड़े काचा या यार पाकल चूल मेंसर आखी चस्मा टहना तक धोती गाते गैंजी और तकर उपरेगो गमच्छा कि माने खोठा कभी सीरी निवास पानूरी जी का यहां वर्णन किये हैं और बता रहे हैं कि साइट परिशट साल के भूड़ भुजूर भूएंगे और मुड़े काचा यार पाकल केनिंग मतलो आधा कच्चा आधा बाल पक गया था आधा बाल कच्चा हुआ था वह आराक में चस्मा लगाए थे और टेवना तक धोती पहने थे और गाते गैंजी मतलो शरीर पर गैंजी पहने थे है ना उपर एको गम्षा और उसके उपर एको गम्षा लगाए हुए थे और कोई और नहीं स्री नुमास पानुरी जी थे जो हम लोग के बीच में इस रूप में इस रंग में आये थे ये बात सांती भारत जी बोरवाड़ अफेबुर में संसमरण में निखरे जो उनके आ प्रणाम किये है उसी परकार से हम लोग को भी जवाब मिलें हमनि ज, पानूरी जी बचला हमनी के वगल में ही पानूरी जी बठे बात बाते ये ये दो सर्से परीच्छी भेल पानूरी जी आए को वजह पुछला तो कहले जे तो हर दरशन करे लही मतलब बात हुआ से और बंसी लाल बंसी जी है तो यह सब मिल के तीनों बोलते हैं आप ही का प्रभू दर्शन करने हम आए हैं सही समय को उनखर बात कहल बात यह नो मने आऊ है तो हम यह खोठा साहित के सेवा करा है इटा जाएने को बड़ी बेश लागा है उसी समय बात होती है किसी निवीवास पानुरि जी कहते हैं कि यह जान के मतलब हमें को बहुत अच्छा लग रहा है कि आप लोग भी खोठा साहित का सीवा कर रहे हैं खोठा को यहां कहते हैं इन तीनों खोठा विद्वानों को कि हम तो जिस तरह से था यहां तक सेवा दिये हैं अब इसे आप लोग अपना कलम से इसको लिख कर सीच कर और इसे खुब बढ़ाईएगा यही मेरा निवेदन है यही मेरा प्राथना है हम तो किसी भी परकार से इसका जरूर बढ़ियों यह हमर प्राथना यह हमर निवेदन है यह पानूरी जी अपन भक्ति भाव से खोठा के बढ़ोई के भाव रख लह थी और बढ़ोई चप्चा करूंते हमर मन भावय भौई गया है सांती भारत जी करते हैं कि मेरा मन भाव से मधूर हो गया भर गया सव अचलिए जे दिन खोठा भाव सेवा कर लो बादे पानूरी जी लोतन परिया से कते आसा हाई मतलब कि पानूरी जी को कितना आसा है खोठा के प्रतिकी सिवा कर रहे हैं आज काल तो दूगो कभी तक लिखने पारे लोग यापन के महा कभी से कम ना है कुछ दिन मतलब पान दूचार से लालाई थे उत्सुक है जिग्यासु है और आज कर जिदी देखे तो दूचार को जिदी कोई कभीता लिख देते तो अपने आपको महा कभी समझते हैं और पानूरी जी इतने दिन से लिख रहे हैं फिर भी हमी लोग पर थप दिये कि आप लोग इस जड़ को आगे पेड़ बनाईएगा और पूरा खोठा को विकास करिएगा और ही यहां 20-30 वरच खोठक सायद कर लिखनों बादे पानूरी जी कौन हो गरब ना आए हैं यही बात हैं कि 20-30 साल से पहले से लिखने ध्यान रखिएगा यह प्रश्णिया बनेगा 20-30 वरच पहले से ल सब्टेक करमे करमे बादचित आगे बढ़ा है चाप पानी मिल जुल के मान सम्मान मिला इसके बाद देखी क्या होता है वह गाचेक जूड़े बईस्के खोठक साहितिक सघ्री हमनी कुछ सिखे खाती यार कुछ जाने खाती देखी वहां जो बैठे थे वहां भी एक बरगद का पीड़ है उस बरगद पीड़ के नीचे बैठे थे और इधर उधर भी उसाब ताके जाके लगे उसाब भी मतलब होबु डूबु अपने अंदर से करने ले क्या है कुछ सिखने के लिए कुछ नया चीज खोठा के बारे में जानने के लिए क्यों क्यों कि खोठा का क्यंद्र कोड़ा का साहित कार इतने बड़े 20-30 वरस पुराने साइथ सेवा देने वाली पानूरी जी है सामझे इससे सिखनी के लिए हमरा मुझहिला जैसे तीस वर्ष तीस वर्ष खोठक आती ते आज मानुस रूपे हमनिंग नज्जी के परगड़ भेलाई कभी जी के नावव पालूरी जी से पुछले कभी जी तो ही कते दिन से खोठक सहित लिखला है मतलब सांती भारत जी यहां बताते हैं कि इतने दिन की सेवा जो तीस वर्ष सेवा दे रहे हैं आज मनुस के रूप में हम लोग के भगवान रूपी खोठक प्रगड़ हो गई कभी जी के बात बताते हैं कि नवव पालूरी जी पुछल थी कि कभी जी आप कितना दिन से साहित लिख रहे हैं यह पालूरी जी का मतलब पालूरी जी से सवाल किये कि आप कितना दिन से खोठा का साहित लिख रहे हैं देखिए आगे क्या होदा है इसमें खोठा में क्या पाणूरी जी उतर देते हैं तो है उपर बाटे ताकिक कहले हैं मतलब बता रहे हैं कि पाणूरी जी उपर देखके बोलते हैं देखा हम तो खोठा के तखनें से साहत लिखन क्यों सोचलो नह यकि वहक खोड़ा को तब से लिखने शुरू कर दीए समय कोई सोचे नहीं और लगए कि खोठा का वी चीज आगे चलके जालने क frameworks की रूप में जानने का जरुदरत होगा या फिर जाना जाएगा उसी समय से हम खोठा लिखने शुरूब खोठा कविता लिख्यक जखन कक्रो सुनता लूँ तो हम रोएगो पागल लोग बुझतला मतलब जब पानुरी जी बता रहे कि जब किसी को जानकारी मिलता था कि खोठा हम लिख रहे हैं और कोई सुनता था तो वे लोग हम को पागल समझते थे लोग हमको पागल कहते थे पागल बुझतला मने दैसक आजादिक आगवेले हमर कलम चला हला 1947 जो सवतंतर भारत वह उससे पहले से ही हम खोठा लिखने शुरू कर दिए यह बात पानुरी जी बता रहे हैं और जब लिखने शुरू किया थे उस सुनता था था तो हमको पागल कहता था यह पानुरी जी अपने बारे में बता रहे हैं कि वह या उस समय से हम लिखने शुरू किये हैं हम इने गो दोसर मुझे ताके लागे मतलब बता रहे हैं सांती वारत होगे शिवनात परमानिक और बंसिनल बंसिए तीनों आदमी एक दूसरी का मुझ देखने लगे ताकने लगे और यह बाप रिबाप करती दिन चे श्यवा देव करू थी तकर बाज पानुरी जी घर भीतर गयला और आपन डायरी आइन के अपन कुछ कभीता सुन्वे लागला कुछ में धर्मिक गाथा तो कुछ में मजदूरे किसाने जिन्गिक दुख दर्मिक कभी तक कुछ लाइन एकनो हमर मने है में तोक उगला लिखला रेचना विशेव जाय तो मोटा मोटी पानुरी जी धर्मिक गाथा के कभीता के रूपे बेसी लिखनाती कहने का मतलब हुआ कि जो पानुरी जी है तो अब अंदर जाते हैं घर का अंदर भीत के रखेते हैं और डायरी लाग के कुछ कभीता हम लोग को सुनाने लगे उसमें से कुछ धर्म का गी और कुछ था किसाने की कभीता का कुछ लाइन एकनो हमनी के मने में आयद है मैं तुक जदी देखर जाए तो बात यहां बता रहा है कि जादा सा जादा विशे मोटा पानुरी जि जब सुनाए तो वू सहल के चल्शों के सबसे अधिक कवीता मतलब पानुरी जी लिखे थे थे ओडहां पर लिखे थे दरं के अधार पर लिखे थे Khai ऑग्या सबसे अधिग जदी चर्कुश हो भी है वहां पर तो यह सवाल दडियां अब्स्क भूनेगा त तो धर्म पर लिखे लिए हमनी सुर्वेल मानोबादी जारखंडी संस्क्रीट चाहिता ही सेलेल भाइक भगवानेग उपर लिखर पानुरी जी ग्रचना मन नाय मानन तकन उनकर से पुछलिए कभी धर्मेग बाटे तोहर यतिय टान का है देखिए यहां पर जो सांती भारत जी है वो बात बताए कि हम लोग तो जारखंड में रहने वाले और जारखंड में रहने वाले जो है शो मानव वादी है मतलब मानव के परती लगाव है तो धर्म के परती हम लोग का कम लगाव है कम हम लोग धर्म को मानते हैं इसलिए हम लोग पानुरी जी से सवाल किये कि पानुरी जी हमें यह बताईए आप धर्म के परती इतना क्यों लिखे है इतना आपके धर्म के परती खिचाओ क्यों है कभी जी धर्मिक बाटे तोहर यतिय टान का हि धर्म की बारे में आपका इतना किछा और क्यों है ? तो देखिए आप क्या बताते हैं पानुरी जी क्या उतर देते हैं ? पानुरी जी तनी रागल रकम कहला बुजलियों पानुरी जी या थोड़ा गुशा गए और गुशा के बोले हम बुजलियों तो नी बतिया की चाहिए बुजलियों तो हन्यों जहाजिक डहरे डहराल है हम रों उनकर मानुबादी विचार बड़ी बेस लागे मैं तुक जखन हम सहित लिखा हलो तकन क्यों विचार दिये वाला ना है खोठा सहित भंडार बढ़वे खातिर हम मेगदूत और उद्भासन करन के खोठा में उल्था कर लो कहने मतलब यह वा पानूरी जी गुशा के बोलते हैं हम समझ गल्जोतों की चाहूं तो वह बात मतलब को है जहाजी मतलब डाक्टर एक के जहाजी जो है तो भी मानुबादी है और उसी के रास्ते से शांती भारत और शिवरात परमानिक जी चर रहे हैं तो उन्होंने यहा और देने वाले नहीं थे तब जाकर के हम क्या किए कि धर्म की और पच्छ पकड़े तो धर्म के लिए हमने मेगदूत को पकड़ा रूसी को खुर्ठा में क्या कर दिया उल्था किया मतलब अनुवाद की है उद्भासल कन या लिखा लिखावट में थोड़ा है अपने अस प्रण और मेगदूत का हम खोठा में अनुवाद गिये ताकि खोठा का सब्द भंडार और साहित बढ़े ये बात पानूरी जी बताते आगे देखे आर खोठा बासाक माने बढ़वे खातिल हरी बंसराय बच्चन जानकी बलव सास्त्री हंश कुमार तिवारी है नहीं मतलब खोठा साहित का खोठा साहित को और बढ़ाने के लिए हम हरी बंस बच्चन राय जी के बात को आगे ले आए खोठा भासा में बदले जानकी बलव सास्त्री जी का भासा खोठा में बदले हंश कुमार तिवारी का भासा को खोठा में बदले उसमें हम भी तो को नया नया थें तो हमको भी तो यह सब को बदर कर खोठा का सब्द बंदार साय तब इसके बाद बता रहें कि सब्सक्राइब नले 30 कर्ण विश्ज gebracht मुमिम्निस्ट भी दषब्स घ्रहें तो हम आपको दिखाते है कि कमिनिस्ट भी चारदारा कैसे है और किस परकार से हम communist विचार धारा का अपने खोठा में हम रखें यह बात पानूरी जी बता आज हम लोग इस पार्ट को यहीं तक रखते हैं एक पार्ट और इसमें हम करेंगे और जो बच गया पार्ट उससे उस पार्ट में कर देंगे क्योंकि यह ज्यादा लंबा हो जाएगा और ध्यान रखिएगा जिस परकार से मद्ध्यन किये हैं जिस परकार से हम लोग पढ़े हैं इस पे MCQ हम कर देंगे और MCQ करने के बाद आपका 100% यह भी पकड़ में आ जाएगा कि वह यहां से सवाल उठेगा तो किस परकार से उठेगा ठीक है